चलिए अगला है क्षय रोग, ट्यूबरक्लोसिस, जिसे TB या तपेदिक रोग भी कहते हैं। क्लियर है? तो देखो इसका कई TB जनरली लोग TB या ट्यूबरक्लोसिस के नाम से जानते हैं, इसको क्षय रोग भी कहते हैं और इसको तपेदिक रोग भी कहते हैं।
क्षय रोग TB आता है।
तो चारों नाम याद रखो। ये बैक्टीरियल डिजीज है, कौन से बैक्टीरिया के द्वारा होता है? तो ये होता है
माउटेक्स का टीका लगता है ना
माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये भी याद करना आसान हो जाएगा। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है ये चीज। क्लियर है? और ये बैक्टीरिया जो होता है ये रॉड नुमा होता है, दंडवत होता है, मतलब यहाँ दिया गया छड़ाकार होता है, मतलब इसका शेप भी दे दिया गया। क्लियर है? तो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा ये रोग होता है। संक्रमण कैसे होता है? तो यहाँ पर है, देखिए इस रोग का संक्रमण जीवाणु का रोगी के थूक, मतलब जो बैक्टीरिया हैं वो कैसे दूसरे तक फैलते हैं, तो रोगी के थूक, खांसी, छींक आदि द्वारा सीधे संपर्क, मतलब आदि द्वारा सीधे या भोजन के थ्रू या जल के थ्रू या वायु के माध्यम से ये स्वस्थ मनुष्य के शरीर में प्रवेश करता है। नॉर्मली सारे डिजीज ऐसे ही फैलते हैं, है ना, या तो छींकने खांसने थूक से या तो डायरेक्ट फैलते हैं या भोजन, जल, वायु इन सब के माध्यम से फैलते हैं। क्लियर? जीवाणु सामान्यतः फेफड़ों पर आक्रमण करता है। अगर जैसे इसमें पूछा जाए ये कौन से पार्ट को इन्फेक्ट करता है, तो लंग्स को, फेफड़ों को इन्फेक्ट करता है ये बैक्टीरिया। कभी-कभी ये शरीर दूसरे अंगों को भी प्रभावित करता है और जिसमें मस्तिष्क, दिमाग भी शामिल है। ठीक है। अच्छा, फिर क्या है?
मतलब मस्तिष्क में भी पहुँच जाता है।
हाँ, ये मस्तिष्क को भी इन्फेक्ट, जैसे यहाँ पर है इन्फेक्टेड पार्ट क्या है इससे, तो ये है फेफड़ा है, लंग्स है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ये मस्तिष्क को भी अपने आ, सीमा में ले लेता है, मतलब उसको भी इन्फेक्ट कर देता है बहुत ज़्यादा लेवल से। क्लियर है? अच्छा, फिर क्या है, जब भी व्यक्ति, यहाँ पर एक पॉइंट दिया गया है, जब भी व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी आती है तब ये बैक्टीरिया सक्रिय हो जाते हैं। मतलब जब तक इम्यूनिटी सिस्टम अच्छी है तब तक तो उतना ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, लेकिन जैसे इम्यूनिटी सिस्टम कम होने लगती है तो ये बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और आहार नाल और हड्डियों में पहुंचकर, देखिए ध्यान देना यहाँ पर, आहार नाल और हड्डियों में पहुंचकर ट्यूबरकुलिन नामक विषाक्त पदार्थ मतलब जहर पैदा कर देते हैं।
क्लियर है? जब इम्यूनिटी पावर, तो देखो इम्यूनिटी पावर यानी कि प्रतिरोधक क्षमता का कितना ज़्यादा रोल होता है, एक नहीं हर बीमारी में बहुत बड़ा रोल होता है। क्लियर है? तो आहार नाल और हड्डियों में पहुंचकर ट्यूबरकुलिन नामक विषाक्त पदार्थ ये जहर पैदा कर देते हैं। क्लियर है? फिर इसके लक्षण क्या हैं? तो लक्षण हैं, इस क्षय रोग से ग्रस्त रोगी शारीरिक रूप से कमजोर हो जाता है, वजन में कमी, तो स्वाभाविक है भाई, वजन में कमी, ज्वर, खांसी, रुधिर युक्त बलगम, सीने में दर्द आदि इस रोग के लक्षण हैं। और लंग्स से कैल्शियम साल्ट्स की गुलिकाएँ बना लेता है, है ना?
मतलब?
मतलब जैसे लंग्स में जो फेफड़े होते हैं वहाँ पर मांस होता है, हड्डियाँ आप देख, आपको क्या लगता है ये हड्डियाँ लंग्स होती? नहीं, हड्डियाँ तो डायाफ्राम होती है।
रोकती हूँ मतलब किसी दिक्कत ना
क्लियर है? वो एक तरह से प्रोटेक्शन का काम करते हैं हमारे लंग्स को।
यस
क्लियर है? तो लंग्स के पास में जो आ, वो होती हैं, ऊतक होती हैं, कोशिकाएँ होती हैं, उन सबको कैल्शियम साल्ट्स की गुलिकाएँ, मतलब एक ठीक छोटे छोटे पार्ट में करके फेफड़ों के ऊतक को नष्ट करने लगती है, या फेफड़ों के ऊतक धीरे धीरे ये जो बलगम गिरता है कहाँ से गिरता है, वही सब पूरा फेफड़ा ही खत्म हो जाता है।
बोन
क्लियर है? तो ये चीज होता है, मतलब अगर ये बहुत ज्यादा भयंकर रूप ले ले तो बहुत खतरनाक रोग हो जाता है TB, बहुत ज्यादा, यहाँ तक कि लास्ट में रोग, लास्ट में लोग ऐसे रोगी के पास जाते ही नहीं, क्योंकि यहाँ जब ये छींकते हैं तो भाई बहुत मतलब लगातार आती है, है ना, और ऐसे गिरने लगता है, खून वगैरह बहुत ज़्यादा गिरने लगता है, बलगम गिरने लगता है।
छींकने से?
हाँ, छींकते छींकते आप देखकर ऐसे मतलब दिमाग एकदम पागल हो जाता है। क्लियर है? आगे देखिए, रोकथाम एवं उपचार, घर के कमरों को स्वच्छ रखना चाहिए और इनमें वायु या सूर्य के प्रकाश की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए। रोगी के संपर्क से बचना चाहिए। देखिए यहाँ दिया गया है, लेकिन अब भाई कोई तो सेवा करने के लिए रहेगा, तो इसीलिए ऐसे समय में अपने काम आते हैं। जैसे लोग कहते हैं ना पैसे से हर चीज खरीदा जा सकता है, अब एक कौन कहता नहीं खरीदा जा सकता। लास्ट में आप देखे होंगे कोई बहुत ज्यादा बीमार होता है तो अपने ही काम आते हैं, फिर वहां रिश्तेदार ये सब एक साइड में हो जाते हैं। क्लियर? तो वही चीज, रोगी के संपर्क से बचना चाहिए। तो इसमें एक दो रोगी को संपर्क, रोगी के संपर्क से बचो और रोगी के लिए पौष्टिक आहार की व्यवस्था करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी इसकी इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो जा रही है, तो ऐसा पौष्टिक आहार जो कि कहीं ना कहीं इसको एनर्जी दे। और रोगी को बीसीजी, अब यहाँ पर ध्यान देना, TB के लिए बीसी, ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, बैसिलस कैलेमिट ग्यूरिन, इसको बोलते हैं बैसिलस कैलेमिट ग्रीन का टीका लगवा देना चाहिए, है ना।
बीसीजी का टीका यस सर लेकिन सर वो चमड़े में लगता है ना मतलब मांस में।
हाँ लगता है अब भाई ये तो मुझे नहीं पता है। <laughs> आगे देखिए, डॉक्टर की सलाह से रोगी को स्ट्रेप्टोमाइसिन और आइसोनिएजिड या अन्य दवाएँ देनी चाहिए।
हाँ
ये सब, ये जो हैं जितनी माइसिन, पेंसिलिन, ये एंटीबायोटिक होती है।
लेकिन सर जब वो लगता है तो
क्लियर है? चलो एक बार इसको रिवीजन कर लो। TB कौन से बैक्टीरिया के द्वारा होता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस के द्वारा होता है। ये किसको इन्फेक्ट करता है? लंग्स को इन्फेक्ट करता है। क्लियर है? और ये जो है कौन सा जहर पैदा कर देता है हमारे बॉडी में आहार नालों हड्डियों में पहुंचकर? ट्यूबरकुलिन नामक जहर पैदा कर देता है। ठीक है, ये चीज याद रखना। और इसमें कौन सा टीका लगवाना चाहिए? तो बीसीजी, बैसिलस कैलेमिट ग्यूरिन का टीका लगवाना चाहिए। ओके।